मेरा सारा पैसा किसी ने चुरा लिया, मैं अब उससे बदला लूंगा, मैं पूरा जीवन अब तबाह कर सकता हूं उसका भी और अपना भी। इमीडिएटली आपके अंदर चलता हुआ सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम यानी कि एसएनएस, आंतरिक भूकंप जिसे आप कहते हैं, वो शांत होना शुरू हो जाएगा। आपको कई बार ऐसा लगता है कि आप विक्टिम ही नहीं है, बल्कि आप पूरी तरह से सप्रेस किए जा रहे हैं किसी के द्वारा। ऐसा लगता है कि आपकी वैल्यूज का हनन हो रहा है, आपके जीवन के मूल्यों का हनन हो रहा है। Power of now की सात चीजें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। जीवन में जब भी आपके पास एक ही पर्सपेक्टिव होगा तो आप एक रोबोट बन चुके हैं। जीवन में कैसे रहें लेस रिएक्टिव जब सिचुएशन हो बहुत ही चुनौतीपूर्ण। याद रखिएगा, हमारा जीवन भरा हुआ है ऐसी चुनौतियों से। हर रोज कोई ना कोई चुनौती हमारे सामने खड़ी होती है। हर रोज ये चुनौतियां हमें कंपेल कर देती हैं दोस्तों कि हम रिएक्टिव हो जाएं और इस रिएक्शन में हम अपने जीवन के संतुलन को खो दें। कैसे रहें ठीक, ये सीखा मैंने एक किताब से जिसका नाम है power of now. Power of now की सात चीजें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप इन्हें भी अपने जीवन में उतार लीजिएगा। पहली चीज है, जब भी आप एक टफ सिचुएशन में हो उस समय आपको पहला काम क्या करना है, वो ये है कि आप अपने प्रेजेंट मोमेंट को इमीडिएटली अपनाना शुरू कर दें, उसे एम्ब्रेस करना शुरू करें। जैसे ही आप अपने वर्तमान के साथ जुड़ना शुरू कर देंगे, इमीडिएटली आप बाहर की दुनिया से थोड़ा सा डिटैच होना शुरू कर देंगे, यानी कि आप वर्तमान के साथ जुड़ना शुरू करें। अब सवाल उठेगा कि वर्तमान के साथ जुड़ने का तरीका क्या होगा। यहाँ पर हमारे योगियों ने बहुत खूबसूरत चीजें हमें बताई हैं। जब भी आप अपने किसी भी एक ऐसे पैटर्न के ऊपर फोकस कर लें जो पैटर्न आपको आनंद भी दे और आपको बाहर की दुनिया से काट दे, तो समझ लीजिए आप अपने मोमेंट में जी रहे हैं। और ऐसा ही मोमेंट आप गेन कर सकते हैं कि आप अपनी सांसों को ऑब्जर्व करना शुरू कर दें। जैसे ही आप अपनी सांसों को ऑब्जर्व करना शुरू कर देते हैं, उस समय आपके न्यूरॉन में जो करीब पचास हजार थॉट चलते हैं पूरे दिन में, उनमें से इस समय भी हजारों नहीं तो सैकड़ों थॉट चल रहे होंगे। उन थॉट से आपके न्यूरॉन यानी कि ब्रेन सेल्स थोड़ी देर के लिए रिलीफ यानी कि राहत ले लेते हैं। जैसे ही वो एक थॉट के साथ जी रहे हैं तो बाकी थॉट के साथ उनका बिखराव समाप्त हो चुका है। ऐसे में जैसे ही वो हजारों थॉट के साथ उनका बिखराव समाप्त हो चुका है तो आप उस समय लेस रिएक्टिव रहेंगे। इमीडिएटली आपके अंदर चलता हुआ सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम यानी कि एसएनएस, आंतरिक भूकंप जिसे आप कहते हैं, वो शांत होना शुरू हो जाएगा। जैसे ही वो शांत होना शुरू हो जाएगा, आप एक सही तरीके से डिसीजन लेना शुरू कर देंगे। दूसरी चीज है कि जब भी आपको ऐसा लगे कि आप रिएक्टिव ज्यादा होते जा रहे हैं, निश्चित रूप से जब ये रिएक्शन चलेगी उस समय ये सद्बुद्धि नहीं आएगी। ऐसा कई बार आप मुझसे कहेंगे कि सब जब ये सिचुएशन आती है उस समय कहाँ इतनी अक्ल रहती है कि हम इतना सोचें। बस एक काम कर सकते हैं, उस सिचुएशन के परे जा, या जो सिचुएशन आपकी लाइफ में पहले आई है, आप उस सिचुएशन को दूर से ऑब्जर्व करें और डिटैच होकर अपने विचारों को देखें। आप पाएंगे कि आप एक विशेष प्रकार के विचारों के साथ ही जुड़े होते हैं। ये विचार आपको और अधिक एक पापी साइकिल यानी कि एक ऐसे चक्र में डाल देते हैं जिससे आपको बाहर निकलना आना चाहिए। लेकिन ये तब नहीं कर सकते जब आप उस रिएक्शन में जा चुके हैं। ये तब कर सकते हैं जब आप डिटैच होकर किसी भी स्थिति को दूर से देखें और बाद में देखें, यानी कि आपके पास पास्ट में जो भी घटनाएं घटी हैं उन विचारों को देखें और एक सवाल करें, क्या यही विचार मेरे पास उस समय होने चाहिए थे या इनकी जगह मैं नए विचारों को भी ले सकता था या ले सकती थी। ऐसा करने से जैसे ही आप पाएंगे कि हाँ, इस विचार के अलावा मेरे पास ये भी विचार हो सकता था। आप जानते हैं एक ही सिचुएशन को आप हजारों तरीके से देख सकते हैं। एक ही सिचुएशन में आप हजारों तरीकों की I mean अपनी बुद्धि या विजडम को प्रयोग कर सकते हैं। उस सिचुएशन में क्या यही थॉट मेरे पास होना चाहिए था या डिफरेंट थॉट होना चाहिए था? उस थॉट को ढूंढते रहें जब तक कि आप उस स्थिति में अपने आप को कंफर्टेबल ना पालें कि ये थॉट होता तो मैं बिल्कुल ठीक होता या ठीक होती। जब आप ऐसा कर रहे होंगे तो यह चीजें आपके फ्यूचर में आने वाली रिएक्शंस को इमीडिएटली ठीक करना शुरू कर देंगी। इसे हम साइकोलॉजी में फ्यूचर पेसिंग भी कहते हैं, यानी कि आप अपने पास्ट में जाकर कुछ चीजों को ठीक करिए, आपका माइंड उन चीजों को ठीक करना सीख चुका होगा तो वो फ्यूचर में भी आपको नई ऑप्शन या नई चॉइस देना शुरू कर देगा। तीसरी चीज है, जब भी आपके पास कोई टफ सिचुएशन हो और आप अपने आप को हेल्दी रखना चाहते हो, आप अपने आप को लेस रिएक्टिव रखना चाहते हो, तो आपको एक काम और भी करना होगा, वो है एक्सेप्टेंस। याद रखिएगा, एक्सेप्टेंस की तीन दशाएं होती हैं। जब हम चाइल्ड स्टेट में होते हैं तब भी चीजों को हम एक्सेप्ट नहीं करते। जब हम टीनेज होते हैं तब भी इस स्टेट में हम चीजों को एक्सेप्ट नहीं करते, उसमें रिएक्ट करते हैं। कई बार जब हम बच्चों की स्टेट में होते हैं, चाइल्ड स्टेट में होते हैं, तो हमें रोना होता है क्योंकि उस समय हम अपने आप को फंसा हुआ पाते हैं। और जब हम एक टीनेज स्टेट में होते हैं तो हम हमेशा रिएक्टिव होते हैं, मैं देख लूंगा दुनिया को, I will not care for it, ठीक है ना। लेकिन जब आप एक एडल्ट की स्टेट में होते हैं तो उस समय आप एक्सेप्टेंस को भी सीख लेते हैं, यानी कि एक्सेप्ट करिए सिचुएशन को और देखिए कि हाँ, इसमें मेरा जितना कंट्रोल था उस कंट्रोल को मैं सामने रखते हुए अपनी क्या-क्या जिम्मेदारी ले सकता हूं। आपका रिश्ता टूट गया है, आप यहां पर इमीडिएटली रिएक्टिव होकर किसी दूसरे आदमी को नुकसान पहुंचा सकते हैं या फिर अपने आप को नुकसान पहुंचा सकते हैं, लेकिन इससे तो रिजल्ट अच्छा नहीं निकलेगा। लेकिन अगर आप एक एडल्ट सोच के साथ देखें, डिटैच करके कि मैंने इसको स्वीकार कर लिया है जो भी मेरे साथ हुआ है, जब आप स्वीकार करते हैं तो निश्चित रूप से आपको पीड़ित भाव जरूर आएगा, आपको विक्टिम की फीलिंग जरूर आएगी। हम योगी नहीं हैं, हम संत भी नहीं हैं, हम महापुरुष भी नहीं हैं, हम 21वीं शताब्दी के ग्रस्त के जीवन के जीने वाले लोग हैं। हमारे पास वो सारी इमोशन आएगी, लेकिन जैसे ही आप इस एक्सेप्टेंस को स्वीकार करते हुए कि ये सिचुएशन मेरे साथ हुई है, अब मैं इससे क्या सीख सकता हूँ और मुझे इस समय किन जिम्मेदारियों को उठाना होगा अपने जीवन को एक बार फिर सही पटरी पर लाने के लिए। जैसे ही आप उन जिम्मेदारियों के साथ एक बार अपने आप को एंगेज कर लेते हैं तो आपका पेन समाप्त हो जाता है और आपके अंदर के जितने भी रिएक्टिव हार्मोन हैं वो एकदम से शांत पड़ने शुरू हो जाते हैं और जो आपके विजडमफुल हार्मोन है वो उस जगह पर आना शुरू हो जाता है। और यही वो हार्मोन है जिनकी आपको तलाश है। अगर आप रिएक्टिव रहें बार-बार तो आपके जेनेटिक लेवल पर ये सारे की सारी इंस्क्रिप्शंस या सारे के सारे पैटर्न चले जाएंगे। ऐसे में ये पैटर्न सिर्फ आप ही तक नहीं सीमित रहेंगे, याद रखिएगा ये आपके बच्चों तक और उनके बच्चों तक भी चले जाएंगे। हर एक थॉट जब भी एक इंटेंसिटी के साथ आता है, याद रखिएगा वो आपके जेनेटिक लेवल पर चला जाता है। चौथी चीज है जो मैंने पहली चीज में ही बताई है, वो है आपकी माइंडफुल ब्रीदिंग। आप जब भी रिएक्टिव I mean state में हो और आप चाहते हैं कि मैं रिएक्टिव सिचुएशन मेरी लाइफ में आ रही है और आती रहेंगी, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसके पास ये रिएक्टिव सिचुएशन नहीं आएंगी। फिर आपको क्या करना है, आप एक काम करें, रोजाना पांच से दस मिनट के लिए आप एक ब्रीदिंग टेक्निक को एंजॉय करना शुरू कर दें, जिसे हम आनापान भी कहते हैं। यानी कि आप अपनी सांस को आते हुए ऑब्जर्व करें और जाते हुए ऑब्जर्व करें। जब आप ऐसा कर रहे होंगे तो आप अपनी बॉडी को एक विशेष अवस्था दे रहे होंगे जिसे हम पीएनएस कहते हैं, यानी कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। ये एक ऐसी सिचुएशन है जब आपके हजारों थॉट एक तरफ आपसे पीछा छुड़ाकर एक तरफ बैठ जाते हैं और आप अपनी एक गहराई की I mean state में जाते हैं जहां पर आपके लिए अमृत के झरने बह रहे हैं। तो माइंडफुल ब्रीदिंग यानी कि आप चेतन भाव से अपनी सांस को देखना शुरू करें। इसके बाद पांचवी चीज है कि आप अपनी ईगोइक रिएक्शन को छोड़ना सीखें। यहां पर मैंने एक वर्ड बोला है ईगो। याद रखिएगा हमारी ईगो, मैंने एक वीडियो में भी बताया है कि हमारी ईगो बेसिकली आती है कि जो हमारे परसेप्शन है, हमारे नैरेटिव है। मैं दुनिया के बारे में क्या मानता हूं, मैं लोगों के बारे में क्या मानता हूं, मैं अपने बारे में क्या जानता हूं, मैं अपनी लाइफ के बारे में क्या मानता हूं। मैंने अपनी कुछ सीमाएं बना ली हैं, मैंने अपने कुछ एक प्री कंसीव्ड नोशंस, पूर्व धारणाएं बना ली हैं। अगर मैं उन्हीं पूर्व धारणाओं से जो बन चुकी हैं मेरे अंदर पूर्व धारणाएं, उनसे अगर मैं चीजों को देखूंगा तो मेरा एक ही पर्सपेक्टिव रहेगा। मैं अक्सर लोगों से कहता हूं, अगर आप मुझे सामने से देखेंगे तो कितने कान दिखाई देंगे मेरे चेहरे पर? आप कहेंगे दो, लेकिन एक बगल में आदमी खड़ा है उसे कितने दिखाई देंगे? एक। इसका मतलब है कि ये दोनों लोगों के पर्सपेक्टिव अलग हैं। याद रखिएगा, दो वाला भी चिल्लाता रहेगा कि नहीं दो ही है, और एक वाला भी चिल्लाता रहेगा, इससे नतीजा नहीं निकलेगा। जीवन में जब भी आपके पास एक ही पर्सपेक्टिव होगा तो आप एक रोबोट बन चुके हैं, यानी कि आप एक प्लास्टिक के इंसान हैं जिसके अंदर एक विशेष प्रकार की प्रोग्रामिंग हो चुकी है। विजडमफुल आप तभी होंगे जब आपके पास number of I mean perspective हो या पॉइंट ऑफ व्यू हो। जब भी आप डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू को देखेंगे उस समय आपका जो ईगोइक रिएक्शन है वो हट जाएगा। मेरा सारा पैसा किसी ने चुरा लिया, मैं अब उससे बदला लूंगा, मैं पूरा जीवन अब तबाह कर सकता हूं उसका भी और अपना भी। लेकिन मैंने अपनी सारी लीगल प्रक्रियाएं करने के बाद एक नए एंगल से देखा कि अब मुझे मेरे परिवार को मेरी क्या आवश्यकता है, मेरे बच्चों को मेरी क्या आवश्यकता है, जीवन को बेहतर बनाने के लिए मुझे अब की सोच का आलिंगन करना होगा, अपनाना होगा, किस तरह से मुझे अपने जीवन को और बेहतर करना होगा, जो पैसा मैंने खोया है उसे पाने के लिए मुझे किस तरह की और योजनाएं बनानी होंगी। जब भी मैं एक नए इन सवालों के साथ जुड़ूंगा तो ये सवाल हमेशा याद रखिएगा तभी आएंगे जब आप नॉन ईगोइक होंगे। नॉन ईगोइक का मतलब है जब आप विजडम में होंगे। इसलिए आप अपनी ईगोइक रिएक्शन को एक तरफ रखिए, अपने पर्सपेक्टिव को फाइनल मत मानिए, दुनिया में और बहुत सारे पर्सपेक्टिव हैं। इसके बाद छठी चीज है non identification of the emotions. याद रखिएगा, you are not the emotion. कई बार लोग मुझे कहते हैं sir we are made up of emotion, that is why we are emotion. नहीं, we are made up of hair, we are not hair. We are made up of skin but we are not skin. We are made up of I mean muscles but we are not muscle. We are made up of cells but we are not cells, because हर रोज नई सेल्स बनती हैं और पुरानी मर जाती हैं। We are beyond our emotions. याद रखिएगा, आप कभी भी देखिएगा जब भी आप रिएक्टिव होंगे तो आप किसी एक विशेष प्रकार की इमोशन के शिकार होते हैं। या तो आप पाते हैं कि आप विक्टिम भाव आ जाता है, यार मुझे विक्टिमाइज किया जा रहा है, मैं कैसे फील करूं इसको। आपको चोकिंग फीलिंग आने लगती है, वहां से एक इमोशन आती है कि मैं इसको नहीं टॉलरेट कर सकता। आपको कई बार ऐसा लगता है कि आप विक्टिम ही नहीं है बल्कि आप पूरी तरह से सप्रेस किए जा रहे हैं किसी के द्वारा। ऐसा लगता है कि आपकी वैल्यूज का हनन हो रहा है, आपके जीवन के मूल्यों का हनन हो रहा है। याद रखिएगा, उस समय जब भी आप इन इमोशन के साथ आइडेंटिफाई करेंगे तो आप रिएक्टिव हो जाएंगे। एक काम करना शुरू करें कि जब भी आपके पास रिएक्टिव मोड आया है उस मोड को दूर से देखें और देखें कि वहां पर आपके पास कौन सी इमोशन थी। याद रखिएगा, उस इमोशन को आप बदल सकते हैं। याद रखिएगा, वहां पर एक लर्निंग की इमोशन भी हो सकती है, वहां पर एक कंपैशन की, वहां पर एक स्नेह, प्रेम, ग्रेटिट्यूड की, फॉरगिवनेस की भी इमोशन हो सकती है, वहां पर एम्पावरमेंट की भी इमोशन हो सकती है, वहां पर ऑप्टिमिज्म की भी I mean एक इमोशन हो सकती है। जैसे ही आपके पास डिफरेंट चॉइसेस होंगी, ये विकल्प, ये चॉइसेस याद रखिएगा आपके जीवन का एक बड़ा स्तंभ है, इन्हें बनाए रखिएगा। तो कभी भी आप नॉन आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं अपनी उन इमोशंस के साथ जिनके साथ आप विक्टिम भाव जीते हैं और रिएक्टिव हो जाते हैं। और अंतिम चीज जो Power of now ने बताई है वो ये है कि आप जो कुछ भी आपके जीवन में अच्छा चल रहा है उसके प्रति आप आभार व्यक्त करते रहें। तो जब भी आपके पास बेकार की सिचुएशन आएंगी तो चूंकि आपके अंदर एक भाव बार बार बन रहा है, उसी तरह से जैसे आप गाड़ी चलाना धीरे धीरे सीखते हैं और एक दिन पूरी तरह से आप एक्सपर्ट हो जाते हैं गाड़ी चलाने के लिए, और उस समय आप गाड़ी को किसी भी मार्केट में, किसी भी भीड़ पर, किसी भी रास्ते में चला सकते हैं, क्योंकि वो पैटर्न बन गया है, वो आपके लिए बहुत ईजी हो जाता है। तो जब आप बार बार ग्रेटिट्यूड यानी कि आभार की इस फीलिंग को महसूस करते हैं कि मुझे कितना दिया है इस यूनिवर्स ने, मुझे मेरे पास कितना कुछ है, अभी भी मेरे पास दो हाथ हैं, दो पैर हैं, दो आंखें हैं, मेरे पास मेरा फ्यूचर अभी बाकी है, मेरे पास एक बढ़िया हेल्थ बनाने की ऑप्शन या विकल्प बाकी है। जब भी आप इस आभार को जिएंगे और रोज जिएंगे, तो ऐसे में जब किसी दिन आपके पास एक टफ सिचुएशन आती है, तो ये जो आपकी एक तरह से ट्रेनिंग हुई पड़ी है माइंड और बॉडी की आभार को जीने की, वो वो आपकी हेल्प करेगी उस रिएक्टिव जोन से बाहर आने के लिए। उस सिचुएशन में आपका माइंड आपसे कहेगा, अरे अभी बहुत कुछ है जिसके प्रति आप आभार व्यक्त कर सकते हैं। ये सात चीजें आपको Power of now से मिली हैं। आप अपने जीवन को बेहतर बनाइएगा। और हाँ, आठवीं चीज मैं आपके लिए एक मैसेज दे रहा हूं, वो ये है कि आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चार लिंक हैं, एक बुक का और तीन वर्कशॉप्स का। वो सब कुछ आपके लिए फ्री है। उन वर्कशॉप्स को जरूर एंजॉय करिएगा, अपना ध्यान रखिएगा। कैसी लगी ये वीडियो जरूर बताइएगा। Thank you very much.